Jai Hind everyone, my name is Gagandeep and I welcome you all on our YouTube channel named Proud Defense Academy, and today we will do the most expected GK question for our exam TA Territorial Army exam. और एक इम्पोर्टेंट बात मैं यहाँ पे बता दूँ कि कुछ स्टूडेंट्स ने कहा था कि ये जो क्वेश्चन है मैं प्रोवाइड करूँ तो उसके लिए टेलीग्राम चैनल हमने बना लिया है। तो टेलीग्राम पे आप जाइए और सर्च करिए जो अपने चैनल का नाम है प्राउड डिफेंस एकेडमी, और जैसे ही आप सर्च करेंगे वहाँ पे आपको चैनल मिल जाएगा। मैं उसका जो लिंक है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दे दूँगा, तो वहाँ से आप चैनल को ज्वाइन कर लेना और वहाँ पे मैं ये जो क्वेश्चंस हैं इनको अपलोड कर दूँगा। तो आज की क्लास का जो पहला क्वेश्चन है वो यहाँ पे देखते हैं। So the first question for today's class is total internal reflection of light is possible when light enters from which thing. तो देखो यहाँ पे आंसर है water to air. It is not necessary कि आंसर वाटर टू एयर ही हो, ये एक फिनोमिना होता है T I R. Very important question है, मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। टी आई आर यानी कि total internal reflection, total internal reflection, reflection ये क्या फिनोमिना होता है इसके अंदर? इसमें क्या होता है कि जब भी कोई चीज़, यहाँ पे मेन चीज़ ये है कि जो रे, रे ऑफ लाइट है वो हमेशा जानी चाहिए denser to rarer medium, denser to rarer medium जानी चाहिए, ये कंसेप्ट है यहाँ पे। तो जो भी ऑप्शन दिए हों उनके अंदर से आपको ये देखना है कि डेंसर टू रेयरर जानी चाहिए। यहाँ पे वाटर डेंसर है और एयर रेयरर मीडियम है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। जिनको नहीं पता है कि डेंसर मीडियम क्या होता है, रेयरर मीडियम क्या होता है, तो सिंपल लैंग्वेज में अगर हम डिस्कस करें तो डेंसर जिनके मॉलिक्यूल पास पास होते हैं, रेयरर जिनके मॉलिक्यूल दूर दूर होते हैं। या फिर सिंपली अगर मैं कहूँ तो जो ज़्यादा डेंस होता है, जो ज़्यादा गाढ़े होते हैं, जिस तरीके से एग्जाम्पल से समझते हैं। आ, मैंने ले लिया आयरन ले लिया, आयरन को छोड़ो ग्लास ले लेते हैं क्योंकि हमको रे उसके अंदर से पास करनी है, रे ऑफ लाइट। ग्लास हो गया, वाटर हो गया और एयर हो गया। अब हम सिर्फ एक को ऐसे नहीं कह सकते कि ये डेंसर मीडियम है या रेयरर मीडियम है, ये हमेशा एक दूसरे के रिस्पेक्ट में होता है। यहाँ पे रिलेटिविटी का कंसेप्ट लगता है। अगर मैं बात करता हूँ सिर्फ और सिर्फ ग्लास और वाटर की, तो यहाँ पे ग्लास हमारा डेंसर मीडियम है, इसके कंपैरिजन में वाटर रेयरर मीडियम है। लेकिन अगर मैं बात करूँ वाटर और एयर की, तो यहाँ पे वाटर डेंसर मीडियम हो जाएगा और एयर क्या हो जाएगा, रेयरर मीडियम हो जाएगा। मेरे हिसाब से अब आपको बात ये समझ में आ गई होगी कि ये हमेशा रिस्पेक्ट में होता है, रिस्पेक्ट में किसी चीज़ के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो यहाँ पे, और अगर हम बात करते हैं ग्लास की और एयर की, तो ऑब्वियसली ग्लास हमारा डेंसर मीडियम हो जाएगा, एयर हमारा रेयरर मीडियम हो जाएगा। तो ये है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का फॉर्मूला। लगता कब है? जब हम डेंसर से रेयरर मीडियम की तरफ जाते हैं तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का फार्मूला लगता है। एग्जाम्पल आपसे पूछ लिए जाएं कि total internal reflection practical life के अंदर, तो जो हमारी ऑप्टिकल फाइबर होती है, ऑप्टिकल फाइबर, उसके अंदर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन लगता है। डायमंड के अंदर टोटल नल, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन लगता है। तो ये जो एग्जाम्पल है डायमंड के अंदर और ऑप्टिकल फाइबर के अंदर, ये वाला फिनोमिना यूज होता है टी आई आर का, ठीक है, टी आई आर का फिनोमिना यूज होता है। मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ और थोड़ा सा इसे एक्सप्लेन कर देता हूँ जिनको समझना है। देखो मान लो ये हमारा सरफेस हो गया, नीचे वाटर है, ठीक है, और ऊपर हमारा क्या है, ऊपर एयर है, तो और कोई रेज आ रही है, रेज आ रही है इस तरीके से, तो आपको पता होगा कि रिफ्लेक्शन के अंदर क्या होता है, वो कुछ ना कुछ ये मुड़ती रहेगी, जिस तरीके से यहाँ पे जाएगी, फिर और एंगल हम बनाएंगे, वो यहाँ पे मुड़ जाती है, यहाँ पे मुड़ जाती है, यहाँ तक भी मुड़ जाती है, और फिर इसके बाद में एक ऐसा एंगल बनता है कि ये वापस ही आ जाती है। तो जब वापस आ जाती है मुड़ के कोई रे, तो उसे हम टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कहते हैं। इतना बहुत है मेरे हिसाब से। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the book worshipping false gods, false gods. देखो बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो हमको ये तैयार करने हैं। और क्वेश्चन हमारा यहाँ पे क्या है कि वर्शिपिंग फॉल्स गॉड्स, ये जो बुक है वो किसने लिखी है, तो ये बुक लिखी है अरुण शौरी, जो कि एक राइटर हैं। Next question, when was the rolling plan designed. देखो रोलिंग प्लान, पहले तो यही देखो कि रोलिंग प्लान होता क्या है। रोलिंग प्लान जो है आ, ये रिलेटेड है फाइव ईयर प्लान से। हमारे जो फाइव ईयर प्लान है, आपको पता होगा फाइव ईयर प्लान के बारे में आपको पता होना चाहिए कि हमारे जो पहला प्लानिंग कमीशन जो बना था वो हमारा कब बना था, वो हमारा बना था मार्च के अंदर, मार्च 1950 के अंदर। कब बना था? मार्च 1950 में हमारा प्लानिंग कमीशन बना था। ठीक है, मैं आपको पहले इसी के बारे में बताता हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्लानिंग कमीशन यानी कि योजना आयोग जिसको हम कहते हैं, ये हमारा बना था, कब बना था? मार्च 1950 के अंदर बना था। इसके जो अध्यक्ष होते हैं, ठीक है, इसके जो अध्यक्ष होते हैं, चेयरमैन होते हैं, चेयरपर्सन होते हैं, वो कौन होते हैं? हमेशा प्राइम मिनिस्टर होते हैं। ठीक है, तो ये था यहाँ पे 1950 के अंदर बना था। फिर ये यहाँ पर बात किसकी हो रही है? बात हमारी हो रही है रोलिंग प्लान की। तो रोलिंग प्लान क्या था कि जब जनता पार्टी की सरकार आई थी, जनता पार्टी की जब सरकार आई तो उन्होंने क्या किया कि ये जो फाइव ईयर प्लान जो कांग्रेस ने लगा रखा था उसको एक तरीके से एलिमिनेट कर दिया। और फिर उन्होंने 1978 से लेके 83 तक, ये जो लिखा हुआ है 1978 से लेके 83 तक उन्होंने रोलिंग प्लान चलाया। रोलिंग प्लान में क्या था कि पाँच साल की बात छोड़ो, अब हम हर साल एसेस करेंगे कि हमने कितनी तरक्की की है। फाइव ईयर प्लान में होता था पाँच साल की हम बनाते थे, भाई पाँच साल में हमको ये अचीव करना है, पाँच साल के बाद में हम एसेस करते थे उसको। लेकिन अब यहाँ पे एक एक साल के अंदर करेंगे, ये वाली बात कही गई थी रोलिंग प्लान के अंदर, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। फिर आपको पता होना चाहिए कि प्लानिंग कमीशन की जगह अब क्या बन गया है, अब नीति आयोग बन गया है। नीति आयोग कब बना?
ये आपको पता होना चाहिए। नीति आयोग हमारा बना 1 जनवरी 2015 को। नीति आयोग, नीति की फुल फॉर्म क्या होती है इसमें? National Institute for Transforming India. ये क्या है? इंडिया का एक थिंक टैंक है। क्या है? इंडिया का थिंक टैंक है, ये बात भी आपको पता हो। थिंक टैंक है, इसके अंदर भी अगेन वही इसके जो अध्यक्ष हैं वो कौन है? हमारे प्राइम मिनिस्टर होते हैं, ठीक है। इसके जो फिर अगर उपाध्यक्ष की बात करें, हम वाइस प्रेसिडेंट की बात करें या वाइस चेयरपर्सन की बात करें तो वो है हमारे डॉक्टर राजीव कुमार, डॉक्टर राजीव कुमार। और इसके सीईओ अगर पूछे जाएं तो वो है अमिताभ कांत। सीईओ कौन है? अमिताभ कांत। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको हमेशा ये याद करने हैं, अच्छे से ध्यान में रखने हैं, कंसेप्ट अपने क्लियर करके चलो, बाकी कुछ ज़्यादा वो नहीं है। सिंपल क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जाम में, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। सिंपल इन द सेंस ये नहीं कि आसान, सिंपल इन द सेंस कि वन लाइनर क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। आ, ऐसे यूपीएससी की तरह कुछ बड़े बड़े या एक और दो, दो और तीन, ऐसा कुछ क्वेश्चन नहीं आएंगे, वन लाइनर क्वेश्चन आएंगे, डायरेक्टली आपको टिक करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, which is the global biodiversity hotspot in India. So question ये भी आता है कि how many biodiversity hotspots are in India. तो टोटल चार बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है इंडिया में। कौन कौन से हैं? टोटल कितने हैं? चार हैं। कौन कौन से हैं? एक हमारे हैं ईस्टर्न हिमालयाज, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कौन कौन से हैं। एक हमारे यहाँ पे है ईस्टर्न हिमालयाज, चार बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है हमारे यहाँ पे, ईस्टर्न हिमालयाज, ईस्टर्न हिमालयाज, हिमालयाज। दूसरे हमारे यहाँ पे है वेस्टर्न हिमालयाज, वेस्टर्न हिमालयाज। तीसरा हमारा यहाँ पे है वेस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट। और चौथा है अंडमान और निकोबार, अंडमान और निकोबार। तो ये चार टोटल हॉटस्पॉट है हमारे बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। During which reign was Kalidas lived. Reign मतलब आपको पता होना चाहिए किसके काल में, ठीक है, किसके राज्य में कालिदास थे। तो कालिदास थे चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के अंदर थे। Next question, in the human body Cowper's gland, Cowper's gland जो होती है वो रिप्रोडक्टिव सिस्टम से रिलेटेड होती है, ये बात आपको याद रखनी है। किससे रिलेटेड होती है? रिप्रोडक्टिव सिस्टम से रिलेटेड होती है। Next question, the resolution for removing the vice president of India can be moved in which sabha. तो ये जो रिजोल्यूशन पास होता है किसका, रिमूव करने का वाइस प्रेसिडेंट को, वो किस सभा के अंदर चल सकता है? तो पहले मैं आपको बता दूं, राज्यसभा इसका आंसर है, ये आपने यहाँ पे देख लिया। राज्यसभा लोन सिर्फ केवल राज्यसभा में चल सकता है, लोकसभा में नहीं चल सकता। क्यों, ये भी मैं आपको बताऊंगा। पहले आप एक बार समझ लीजिए। यहाँ पे पार्लियामेंट, पार्लियामेंट जो हमारी होती है वो तीन से मिलकर बनती है, प्रेसिडेंट, राज्यसभा राज्यसभा और लोकसभा। तो ये तीन एक तरीके से चीज़ें होती हैं, उनको मिला के हमारी पार्लियामेंट बनती है। पार्लियामेंट में सिर्फ लोकसभा और राज्यसभा नहीं होती, प्रेसिडेंट भी पार्लियामेंट का पार्ट होता है, ठीक है। लोकसभा का मेंबर बनने के लिए मिनिमम एज 25 साल होनी चाहिए, यानी कि 25 ईयर। राज्यसभा का बनने के लिए 30 ईयर होनी चाहिए और प्रेसिडेंट बनने के लिए 35 ईयर होनी चाहिए। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपको ध्यान में रखने हैं। Parliament consist president, Rajya Sabha and Lok Sabha. To becoming the member of Lok Sabha the minimum age is 25 year, for Rajya Sabha minimum age is 30 year, for president minimum age is 35 year. अगर आपसे पूछा जाए कि वाइस प्रेसिडेंट के लिए कितनी होती है मिनिमम एज, तो भी 35 ईयर यहाँ पे आएगी, ठीक है। अब लोकसभा अगेन अगर आपसे पूछ ले प्राइम मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर के लिए मिनिमम एज कितनी होती है, तो देखो आपको ये बात ध्यान में रखनी है कि प्राइम मिनिस्टर कौन बन सकता है। प्राइम मिनिस्टर बन सकता है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। अब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चाहे वो लोकसभा का हो या फिर वो राज्यसभा का मेंबर हो, किसी भी सदन का मेंबर हो वो प्राइम मिनिस्टर बन सकता है। तो किसी भी सदन का उनको मिनिमम लेना है तो हम मान के चलेंगे कि वो लोकसभा का है और वो बन रहा है, और लोकसभा का मिनिमम कितना होता है 25 ईयर, तो प्राइम मिनिस्टर की मिनिमम एज भी कितनी होगी 25 ईयर। इस तरीके से हमको चीज़ें याद रखनी है। अब आप कहोगे कि सर प्रेसिडेंट का तो 35 ईयर है, हमको समझ में आ रहा है, 5 का यहाँ पे डिफरेंस है, 5 का यहाँ पे डिफरेंस है, वाइस प्रेसिडेंट की भी 35 ईयर है। हाँ, क्यों? क्योंकि आपको पता है कि जब प्रेसिडेंट नहीं होते हैं किसी कारणवश या कोई ऐसी अनहोनी हो जाती है तो प्रेसिडेंट की जगह कौन काम करेगा? वाइस प्रेसिडेंट काम करेगा। और वाइस प्रेसिडेंट अगर काम कर रहा है प्रेसिडेंट के लिए तो एलिजिबिलिटी कंडीशंस भी तो सेम होनी चाहिए, जब भी तो वो प्रेसिडेंट का काम कर पाएंगे। तो इसीलिए अगर प्रेसिडेंट की मिनिमम एज 35 ईयर है ना, तो वाइस प्रेसिडेंट की भी 35 ईयर ही होगी, क्यों जब भी तो वो प्रेसिडेंट का काम कर पाएंगे। ये वाली बात भी आपको यहाँ पे क्लियर होगी होगी। अब एक क्वेश्चन ये पूछ लिया जाता है कि जब वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट बनते हैं तो उन्हें जो वेतन मिलता है वो किसका मिलता है? तो वो वेतन प्रेसिडेंट वाला ही मिलेगा, क्योंकि उस टाइम पे तो वो प्रेसिडेंट का काम कर रहे हैं। एक क्वेश्चन यहाँ पे और देखो कि जो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं, वाइस प्रेसिडेंट अगर प्रेसिडेंट की जगह पे काम कर रहे हैं तो कितने दिन तक काम कर सकते हैं? मैक्सिमम छः महीने तक काम कर सकते हैं। छः महीने के अंदर अंदर प्रेसिडेंट का इलेक्शन करवाना ही करवाना होता है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि आपको चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है, क्योंकि जैसे ही मैं वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए तो उसके लिए एक ही इलाज है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, विच ट्रांजिशन मेटल लिक्विड होता है? मेटल जो होता है लिक्विड स्टेट के अंदर होता है रूम टेम्परेचर पे। लिक्विड स्टेट में आपको पता है मरकरी पाया जाता है, ये बात आपको पता होना चाहिए। मरकरी जो थर्मामीटर, मरकरी के थर्मामीटर बनते हैं, ठीक है, तो वो एक मिन, एक, एक ए लिमिट तक ही वो टेम्परेचर को नाप सकते हैं। उससे ज़्यादा लिमिट अगर हमको क्रॉस करनी है टेम्परेचर नापने के लिए तो हम किसका प्रयोग करते हैं? हम एल्कोहल थर्मामीटर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। जब हमारा मरकरी थर्मामीटर फेल हो जाता है तो हम किसका प्रयोग करते हैं? एल्कोहल थर्मामीटर का प्रयोग करते हैं। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है।
Next question is which type of forest exhibit highest biodiversity. Biodiversity you know कि डिफरेंट डिफरेंट तरह के पेड़ पौधे जीव जंतु जहाँ पर पाए जाते हैं उसे बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। और जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट होते हैं उनके अंदर सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी होती है, very important. Next is which Rashtrakuta ruler established a victory pillar in Rameswaram. तो रामेश्वरम में विक्ट्री पिलर किसने बनवाया? तो कृष्ण तृतीया ने बनवाया। किसने बनवाया? कृष्ण तृतीया ने बनवाया। Next question, who directed famous TV serial Tandoori Nights? ये जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नहीं, बाकी सईद जाफरी ने ये डायरेक्ट किया था, पुराना क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। The UNESCO declared 2011 as which international year? देखो हर ईयर को कुछ ना कुछ रिप्रेजेंट ये करते रहते हैं, तो यूनेस्को ने किस 2011 को कौन सा ईयर बताया था? इंटरनेशनल ईयर ऑफ केमिस्ट्री बताया था। ये बात आपको पता होनी चाहिए। यूनेस्को यूनाइटेड नेशन, आपको यूनेस्को की फुल फॉर्म बतानी है, यूनेस्को की फुल फॉर्म बतानी है, यूनेस्को की फुल फॉर्म नहीं, आपको सारी चीज़ें बतानी है यूनेस्को के बारे में। यूनेस्को की स्थापना कब हुई, यूनेस्को डे कब मनाया जाता है, और यूनेस्को की फुल फॉर्म क्या है, और यूनेस्को के हेडक्वार्टर कहाँ पर है। वेरी इंपॉर्टेंट है ये सारी की सारी चीज़ें, आपको ये कमेंट बॉक्स में बतानी है, ये आपके लिए क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the absence of ribosome in a cell which function does not takes place. जब सेल के अंदर राइबोसोम नहीं होगा तो कौन सा फंक्शन नहीं होगा? प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होगा। तो इसका मतलब हमको क्या समझ में आया कि who is responsible for protein synthesis, ribosome. तो ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि राइबोसोम का क्या काम है, तो protein synthesis. Who is responsible for protein synthesis, ribosome. Next question, where are Tapovan and Vishnugad hydraulic project? तो Tapovan and Vishnugad hydraulic project कहाँ पर है? उत्तराखंड में है। उत्तराखंड की राजधानी कौन सी है? देहरादून है, ये आपको पता होगा। आईएमए कहाँ पे है? देहरादून में है। IMA Indian military academy Dehradun में है। FSI forest survey of India कहाँ पर है? देहरादून में है। ये बातें भी आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे, who was the last ruler of the Tughlaq dynasty in the Delhi Sultanate? Delhi सल्तनत के अंदर जो तुगलक डायनेस्टी थी उसका लास्ट रूलर कौन सा था? तो नसीरुद्दीन महमद, नसीरुद्दीन महमूद जो था वो लास्ट रूलर था तुगलक डायनेस्टी का। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है कि आपको इनका ऑर्डर पता होना चाहिए, ठीक है, किसका ऑर्डर पता होना चाहिए? दिल्ली सल्तनत के अंदर जो सी डायनेस्टी थी उनका ऑर्डर आपको पता होना चाहिए। तो वो ऑर्डर किस तरीके से है? सबसे पहले आता है गुलाम वंश, मैं आपको इंग्लिश में भी बताऊंगा, फिर आता है खिलजी वंश, फिर आता है तुगलक वंश, फिर आता है सैयद वंश, और फिर आता है लोधी वंश। तो ये जो है ये हायरार्की, हायरार्की नहीं कहेंगे, एक तरीके से ऑर्डर था किसका, दिल्ली सल्तनत का, ठीक है। इंग्लिश के अंदर सबसे पहले स्लेव डायनेस्टी, ठीक है, दूसरे नंबर पे खिलजी डायनेस्टी, तीसरे नंबर पे तुगलक डायनेस्टी, फोर्थ हमारा सैयद डायनेस्टी और फिफ्थ हमारी लोधी डायनेस्टी। तो ये जो है ये ऑर्डर रहता है, ये पूछ लेते हैं कि खिलजी वंश के बाद कौन सा आया तो तुगलक आया, स्लेव के बाद में कौन सा आया तो खिलजी आया। ऑर्डर कई बार पूछ लिए जाते हैं, तो ये ऑर्डर आपको पता होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, to whom does the public account committee submit its report. So public account जो कमेटी होती है वो रिपोर्ट जो सबमिट करती है वो किसको सबमिट करती है, तो स्पीकर ऑफ द लोकसभा को सबमिट करती है। ये क्या होती है public account committee? Financial committee होती है किसके अंदर, लोकसभा के अंदर। तो लोकसभा के अंदर फाइनेंशियल कमेटी होती है कौन कौन सी, एक तो होती है हमारी पब्लिक अकाउंट कमेटी, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ पब्लिक अकाउंट कमेटी। दूसरी हमारी कौन सी होती है, एस्टीमेट कमेटी, एस्टीमेट कमेटी। और तीसरी हमारी होती है committee on public undertaking, committee on public undertaking, public undertaking. तो ये मेनली तीन फाइनेंशियल कमेटी होती हैं किसके अंदर, लोकसभा के अंदर। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो ये इनका काम क्या होता है, ये यही काम होता है इनका कि जो भी हुआ है अब तक लेन देन हुआ है सरकार का, उन चीज़ों के ऊपर ये नज़र रखते हैं। और ठीक है, सी ए जी के साथ काम करते हैं ये, कैग आपको पता होगा, controller and auditor general of India, तो उसके साथ ये काम करते हैं मिलके और अपनी रिपोर्ट जो है वो स्पीकर ऑफ the Lok Sabha को पेश करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, if a bar magnet is cut length wise into three parts what will be the total number of poles be. देखो कोई भी बार मैग्नेट आपको पता है ये मैग्नेट है, ठीक है, लेंथ वाइज बोल रहे हैं अब ये, अब ये लेंथ वाइज बोल रहे हैं तो मान लो एक मैग्नेट बन गई ये और एक बन गई ये, ठीक है, और थ्री पार्ट्स में बोल रहे हैं और एक बन गई ये, मैंने ये यहाँ पे रख दी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब यहाँ पे ये मान लो ये नॉर्थ है, ये साउथ है, तो दो पोल थे। अब यहाँ पे ये नॉर्थ, ये साउथ, ये नॉर्थ, ये साउथ, ये नॉर्थ और ये साउथ, कितने टोटल पोल बन गए, तो छः बन गए यहाँ पे। बात समझ में आ रही है। अगर इसी को कह देता कि इसको ब्रेथ वाइज काटना है तीन पार्ट्स के अंदर, अभी तो लेंथ वाइज काटा है, ब्रेथ वाइज काटना होता तो ये बन जाते इस तरीके से एक, दो और तीन, फिर कितने पोल बनते। देखो पहले थे नॉर्थ और साउथ, ठीक है, दो थे, फिर नॉर्थ और यहाँ पे साउथ, फिर नॉर्थ और यहाँ पे साउथ, और फिर नॉर्थ और यहाँ पे साउथ, फिर भी छः ही बनते यहाँ पे। तो इसी तरीके से आप देख सकते हैं चीज़ों को, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Next question, Next question is why does the issue department why does the issue department of the RBI maintain against printing of note? तो प्रिंटिंग ऑफ नोट का जो यहाँ पे कंसेप्ट है उसके बारे में यहाँ पे बात हो रही है। तो मिनिमम रिजर्व सिस्टम से ये रिलेटेड होता है, इकोनॉमी का क्वेश्चन है। Next is with which river is the Omkareshwar project associated? Omkareshwar जो प्रोजेक्ट है वो किस रिवर से रिलेटेड है? तो वो नर्मदा रिवर से रिलेटेड है। Very important question. Next is the ruler which was not invited to join the confederacy to fight against Vijayanagar. तो Vijayanagar, the battle of Talikota, Vijayanagar साम्राज्य हरिहर और बुक्का ने स्थापित किया था, हरिहर और बुक्का ने स्थापित किया था विजयनगर साम्राज्य को। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि who established the Vijayanagar empire. South India का सबसे बड़ा एम्पायर था, greatest empire of South India, ठीक है। तालीकोटा की लड़ाई के अंदर इसका जो है खत्म हो गया था ये विजयनगर साम्राज्य, और इसके अंदर बाकी सारे राज्यों ने मिलकर विजयनगर के ऊपर अटैक किया था, और उसके अंदर कौन शामिल नहीं था? तो जो बेरार, बेरार जो कॉन्फेडरेसी यहाँ पर था वो शामिल नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। द यूनाइटेड नेशन डिक्लेयर्ड दो हज़ार दस, 2010 को हमने रिप्रोचमेंट ऑफ कल्चर्स का ईयर जो डिक्लेयर किया यूनाइटेड नेशन ने, ठीक है। और वहाँ पे यूनेस्को की बात हो रही थी, यूनेस्को ने 2011 को किसका ईयर डिक्लेयर किया था? केमिस्ट्री ईयर डिक्लेयर किया था। Next question, which tissue take part in healing the wounds? तो एपिथेलियम जो टिश्यू होता है वो वुंड्स को हील करने के अंदर पार्टिसिपेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, which is the highest and final judiciary tribunal respect to the constitution of India? So constitution of India के हिसाब से सबसे बड़ी जुडिशनल जो चीज़ है इंडिया के अंदर, आप सभी को पता है कि सुप्रीम कोर्ट होती है। सुप्रीम कोर्ट के बाद में आपके हाई कोर्ट्स होते हैं, ठीक है। हाई कोर्ट्स टोटल हैं कितने इंडिया के अंदर? 25 हैं। एक से ज़्यादा स्टेट के भी हाई कोर्ट, एक हाई कोर्ट हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट जो है वो हमारा एक ही है, जो कि कहाँ पर सिचुएटेड है? दिल्ली में सिचुएटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम मूव करते हैं। What is the state of main activity associated with the fold mountain? So fold mountain के अंदर मेन चीज़ क्या रहती है कि यहाँ पे अर्थक्वेक आते रहते हैं। जो हमारे हिमालयाज हैं, हिमालयाज, हिमालयाज कैसे माउंटेन है? तो ये है यंग फोल्ड माउंटेन। कैसे हैं? Young fold mountain. ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में। Next question, Who was the Afghan ruler of India whose administrative system was emulated by the British? So Sher Shah is the correct answer. Next question is temporary hardness of water is due to the presence of which thing? So magnesium bicarbonate. So two types of hardness is there in the water. One is temporary and another is permanent. So how many type of hardness is there? Temporary and permanent. How, how do we identify that water is with temporary टेम्परेरी हार्डनेस और परमानेंट हार्डनेस। सो सिंपल सा कंसेप्ट है, साबुन लगा के देख लो, अगर पानी के अंदर साबुन लग रहा है, साबुन नहीं सरफ, सरफ देखो आप, ठीक है, अगर सरफ लग रही है मतलब तो क्या होगा, यहाँ पे साबुन सरफ की अगर हम बात करते हैं, लग रही है तो इसका मतलब उसके अंदर टेम्परेरी हार्डनेस है, नहीं तो कौन सी है, परमानेंट है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, Regatta is associated with which sport event, तो रोइंग से रिलेटेड है ये। ये एक टर्म होती है स्पोर्ट्स और उसकी जो टर्म है वो आपको ध्यान रखनी है, स्पोर्ट्स और उसकी जो टर्म है वो आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि रूपी, रूपी जो है was devalued, devalued by what percent July 1919 के अंदर, तो 20% से रूपी को डीवैल्यू किया गया था। मैं आपको समझाता हूँ ये क्या चीज़ होती है, आपको नहीं समझ में आई होगी शायद अगर आप इकोनॉमी से नहीं है तो। तो डीवैल्यूएशन क्या होती है, रुपए का डीवैल्यूएशन करना। कई बार क्या करते हैं, कुछ कंट्री अपनी ही करेंसी की वैल्यू गिरा देते हैं। क्यों गिरा देते हैं? एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए, एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए। देखो जब अपनी करेंसी की वैल्यू गिर जाएगी तो चीज़ें क्या हो जाएंगी, अब एक डॉलर मान लो, एक डॉलर की अब वैल्यू है सत्तर रुपये, एग्जाम्पल ले लेते हैं एक बार के लिए। जब हमने वैल्यू गिरा दी तो एक डॉलर की वैल्यू क्या हो जाएगी, अस्सी रुपये। अब चीज़ें तो देश के अंदर तो वही हैं, मान लो कोई चीज़ थी, आ, कोई चीज़ हम मान लेते हैं कि फोर, फोर्टी रुपये के जी थी, ठीक है, फोर्टी रुपये के जी थी, तो पहले पूरी दो किलो चीज़ नहीं आती थी एक डॉलर के अंदर, पूरी दो किलो नहीं ले सकते थे, टू के जी नहीं ले सकते थे क्योंकि एट्टी रुपये में आनी थी। लेकिन अब एक डॉलर के अंदर क्योंकि एट्टी रुपीज़ है तो वो पूरी टू के जी थिंग को ले जा सकता है, तो खरीदेंगे लोग बाहर के जो लोग हैं, और उससे क्या होगा, मतलब फॉरेनर्स खरीदेंगे, उससे क्या होगा कि एक्सपोर्ट बढ़ेगा, भारत के अंदर क्या आएगा, फॉरेन एक्सचेंज आएगा। तो इस तरीके डीवैल्यूएशन करते हैं। 1991 में हमने किया था, ठीक है, उस टाइम पे एलपीजी मॉडल भी लगाया गया था, एलपीजी मॉडल लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने लगाया था। उस टाइम पे वे क्या थे, फाइनेंस मिनिस्टर थे। ये वाली बात भी आपको ध्यान रखनी है। तो 20% से हमने डिवैल्यू कर दिया था, बहुत बड़ी रकम होती है ये। What is the term as the drainage pattern developed on the folded sedimentary rocks, तो ट्रियल्स कहते हैं इसको। ड्रेनेज पैटर्न सेडिमेंट्री रॉक्स के अंदर जिस तरीके से ड्रेनेज सिस्टम जो डेवलप हो जाता है ना, उसको ये बोलते हैं। And the next question is whose tomb is बीवी का मकबरा। तो बीवी का मकबरा औरंगजेब की वाइफ का जो मकबरा है उसकी जो टॉम्ब है उसको बीवी का मकबरा कहा जाता है। और कहाँ पे है ये, औरंगाबाद के अंदर है, ठीक है, कहाँ पे है, औरंगाबाद के अंदर है। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो आपको बताना है ये कि बीवी का मकबरा कहाँ पे सिचुएटेड है, ये आपको कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है। तो I hope ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा। इस तरह की और वीडियो के लिए जुड़े रहिए प्राउड डिफेंस अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ। नेक्स्ट वीडियो तक जय हिंद, जय Bharat, thank you very much.